सरप्लस कैपिटल मेथड तो आज हम सरप्लस कैपिटल मेथड का फ़र्स्ट प्रॉब्लम देखने जा रहे हैं। तो इससे पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी पीसमेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ़ कैश की। तो उस वीडियो में हमने पूरे चैप्टर को अच्छे तरीके से डिटेल में कवर किया है। तो उसमें हमने बताया कि सरप्लस कैपिटल मेथड क्या है, सरप्लस को कैसे कैलकुलेट करते हैं, लाइबिलिटीज़ को हमें कौन से ऑर्डर में पेमेंट करना होता है, कौन सी लाइबिलिटीज़ को हमें सबसे पहले पेमेंट करना होता है, कैश का डिस्ट्रीब्यूशन हमें पार्टनर्स के बीच कैसे करना है, या फिर कौन से पार्टनर को हमें सबसे पहले पेड करना होता है और मैक्सिमम लॉस मेथड क्या है, उसे कैसे हम काब में ले सकते हो। तो ऐसी सारी बहुत सारी चीज़ें हमने उसमें कवर की है। तो अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता है तो उस वीडियो को ज़रूर देखें और उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो उस वीडियो को ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको अकाउंट से रिलेटेड वीडियो जल्दी से जल्दी मिल सके। तो आज अब देखते हैं आज का प्रॉब्लम। तो ये रहा आपके सामने प्रॉब्लम। तो यहाँ पर हमें एक पार्टनरशिप फर्म दिया गया है, उसके पार्टनर से ए बी सी और उनका रेशो है forty percent S forty percent S twenty percent. इसको सिंपल कर दिया जाए तो आता है two S two S one. तो इसी रेशो में हमें प्रॉफिट या फिर प्रॉफिट या फिर लॉस हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, यानी कैश का डिस्ट्रीब्यूशन हमें इसी रेशो में करना है। तो ये जो पार्टनरशिप फर्म है तो वो पार्टनरशिप फर्म थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फिफ्टीन को डिजॉल्व हो गया है, यानी बंद हो गया है और उसके हमें बैलेंस शीट दी गई है। तो फिर सबसे पहले देखते हैं लाइबिलिटी साइड्स। तो लाइबिलिटी साइड्स में हमें दिए गए हैं कैपिटल्स। तो कैपिटल्स यानी क्या कि पार्टनर्स की इन्वेस्टमेंट। जब फर्म स्टार्ट होता है तो पार्टनर्स अपने कुछ पैसे लगाते हैं तो उसे हम कहते हैं कैपिटल्स। तो ए का कैपिटल है थर्टी थाउजेंड, यानी हमें ए को पेड करना है थर्टी थाउजेंड, बी को पेड करना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, सी को पेड करना है हमें एट थाउजेंड। उसके बाद है हमारी नेक्स्ट लाइबिलिटी है बिल्स पेबल। तो बिल्स पेबल यानी क्या कि जब तो फर्म का बिल, यानी कौन से भी हमें फर्म से रिलेटेड बिल पे, पेड करना बाकी है तो आता है बिल्स पेबल में, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल, टेलीफोन का बिल, इंटरनेट का बिल एक्सेट्रा। तो जितने भी बिल्स है वो सारे आते हैं बिल्स पेबल में। तो ऐसे हमारे थर्टी थाउजेंड की अमाउंट हमें पेड करनी है। एसेट साइज देख लेते हैं कि कौन से कौन से हमारे पास एसेट्स हैं। तो नंबर वन सन्ड्री डेटर्स। तो सन्ड्री डेटर्स यानी क्या है कि जब हम किसी कस्टमर या फिर कंज्यूमर को उधार पर माल बेचता है वो आता है सन्ड्री डेटर्स में। तो ऐसा सन्ड्री डेटर्स है हमारे पास थर्टी फाइव थाउजेंड का, यानी हमारे पास उधारी है थर्टी फाइव थाउजेंड की। उसके बाद हमारे पास है स्टॉक। तो स्टॉक यानी क्या कि जो हमने प्रोडक्ट सेल नहीं किया है तो वो आता है हमारे स्टॉक में। तो ऐसा स्टॉक है हमारे पास थर्टी थाउजेंड का। उसके बाद प्लांट। तो प्लांट को सिंपल भाषा में कहा जाए तो हमारा फर्म या फिर हमारा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। तो उसमें कौन सी कौन सी चीज़ आती है वो देखते लेते हैं कि प्लांट में आता है land, buildings, machinery, furniture, fixtures, vehicles. तो ऐसी सारी चीज़ें ऐसी सारी चीज़ें प्लांट में आती है। तो हमारे पास प्लांट है ट्वेंटी थाउजेंड का। उसके बाद हमारे पास है कैश फोर थाउजेंड का और उसके बाद है बिल्स रिसीवेबल। तो बिल्स रिसीवेबल यानी क्या कि जब हम किसी कस्टमर या फिर कंज्यूमर को सामान उधार पर सामान बेचता है और उसका बिल बनवाता है, उसका बिल बनवाता है तो आता है बिल रिसीवेबल में। तो ऐसा बिल्स रिसीवेबल है हमारे पास थ्री थाउजेंड का। तो सन्ड्री डेटर्स और बिल्स रिसीवेबल दोनों एक जैसे ही, पर जब उधार के सामान का बिल बनाता है तो आता है बिल्स रिसीवेबल में। और भी जितने भी हमें बिल पेड करने थे, हमें मिलने बाकी है या फिर हमें रिकवर करने बाकी है तो वो सारे आते हैं बिल्स रिसीवेबल में। तो ऐसा हमारे पास है थ्री थाउज़ेंड की थ्री थाउज़ेंड की बिल्स है और दोनों साइड की टोटल है नाइन्टी टू थाउज़ेंड लाइबिलिटीज है नाइन्टी टू थाउज़ेंड और एसेट्स है नाइन्टी टू थाउज़ेंड तो ये फर्म डिजॉल्व हो गया है दिसंबर में। तो डिजॉल्व होने के बाद हम क्या करते हैं कि एसेट्स सेल करते हैं और लाइबिलिटीज़ को हमें पेड करना होता है, हमें पेड करते हैं। तो हमें यहाँ पर भी वही करेंगे, हम एसेट्स को सेल करना शुरू कर दिया, यानी सन्ड्री डेटर्स को रिकवर करना शुरू कर दिया, बिल्स रिसीवेबल को रिकवर करना शुरू कर दिया, स्टॉक को बेचना शुरू कर दिया, प्लांट को बेचना शुरू कर दिया। तो ऐसी सारी चीज़ें हमने शुरू कर दी। तो अब देखते हैं हमारा रियलाइजेशन कब और कितना आने वाला है। तो रियलाइजेशन पहले देख लेते हैं, डेट 2016 और अमाउंट रियलाइज रुपीज़ यहाँ पर हमें दिए गए हैं। तो डेट है फिफ्टींथ जनवरी, यानी फिफ्टीन जनवरी को हमारा हमें ट्वेंटी थाउजेंड मिलने वाले हैं। उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को हमें थर्टी थाउजेंड मिलने वाले मिलने वाले हैं और थर्टी फर्स्ट मार्च को हमें एटीन थाउजेंड मिलने वाले हैं, यानी कुल हमें सिक्सटी एट थाउजेंड मिलने वाले हैं। और हमें लाइबिलिटीज़ पेड करनी है नाइन्टी टू थाउजेंड, यानी हमें ट्वेंटी फोर थाउजेंड का लॉस होने वाला है। तो वो लॉस पार्टनर को ही होने वाला है। तो वही हमें कैलकुलेट करना है और कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, किसको कितना पैसा जाने वाला है। तो यहाँ पर हमें क्या दिया, क्या बताया गया है कि statement showing surplus capital method, यानी हमें एक स्टेटमेंट बनाना है जो सरप्लस कैपिटल मेथड को शो करता हो, यानी हमें सरप्लस कैलकुलेट करना है। और उसके बाद क्या दिया गया है कि statement of distribution of cash as per proportionate capital method. तो प्रोपोर्शनेट कैपिटल मेथड यानी क्या कि सरप्लस कैपिटल मेथड, इसका ही दूसरा नाम है प्रोपोर्शनेट कैपिटल मेथड। तो हमें उसका कैश, उसका स्टेटमेंट एक बनाना है। तो हमें दो स्टेटमेंट बनाने हैं, सबसे पहले सरप्लस का और उसके बाद प्रोपोर्शनल कैपिटल मेथड का। तो चलिए अब बनाते हैं। तो सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन में हम सबसे पहले सरप्लस निकालेंगे और उसके बाद कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो स्टेटमेंट शोइंग सरप्लस कैपिटल, तो कॉलम देख लेते हैं कौन से कौन से आने वाले हैं। पर्टिकुलर्स का कॉलम, कैपिटल्स में ए टू, बी टू और C one, A B C partner partner के नेम और उनके ratio two S two S one. तो सबसे पहले हम, हम क्या, हमें क्या करना होता है कि ओपनिंग बैलेंस लिखना होता है। तो हम सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप ही करने वाले हैं। तो स्टेप वन में क्या होता है कि ओपनिंग बैलेंस लिखना होता है, यानी कैपिटल बैलेंस। तो लिख लेते हैं कैपिटल बैलेंस ए का कैपिटल थर्टी थाउजेंड, बी का कैपिटल ट्वेंटी फोर थाउजेंड, सी का कैपिटल एट थाउजेंड। और इसके बाद स्टेप वन में हम क्या करते हैं कि पार्टनर्स का एक्चुअल कैपिटल फाइंड करते हैं, यानी एक्चुअल कैपिटल यानी क्या कि जनरल रिजर्व हो तो उसे ऐड करना है, प्रॉफिट हो तो उसे ऐड करना है, लॉस हो तो उसे माइनस करना है। पर यहाँ पर हमें कुछ भी ऐसे एडजस्टमेंट नहीं दी गई है तो हम इनका यही एक्चुअल कैपिटल है ऐसा मानेंगे और यही यही और आगे बढ़ेंगे। तो स्टेप टू, तो स्टेप टू में हमें क्या करना है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से इनको डिवाइड करना है, उनकी इनके एक्चुअल कैपिटल को डिवाइड करना है। तो ए को डिवाइड करेंगे हम टू से, बी को डिवाइड करेंगे टू से और सी को डिवाइड करेंगे वन से। और डिवाइड कर, डिवाइड कर दे तो, और डिवाइड करने के बाद जो आंसर आता है उसे हम कहते हैं यूनिट वैल्यूज़। तो ए की यूनिट वैल्यूज़ आती है थर्टी थाउजेंड को टू से डिवाइड करने के बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन थाउज़ेंड बी को बी का तो ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड को हमने टू से डिवाइड करने के बाद यूनिट वैल्यू आती है ट्वेल्व थाउज़ेंड एट थाउज़ेंड को हम वन से डिवाइड करने के बाद यूनिट वैल्यू आती है एट थाउज़ेंड और इसके बाद स्टेप टू में हमें क्या करना होता है कि एक स्मॉलेस्ट यूनिट वैल्यूज़ को हमें सिलेक्ट करना होता है। तो हमने एट थाउज़ेंड को सिलेक्ट कर लिया। तो अब बढ़ते हैं स्टेप थर्ड। तो स्टेप थर्ड में हमें क्या करना है, जो हमने यूनिट वैल्यू सिलेक्ट की थी उसको एज अ बेस लेकर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से मल्टीप्लाई करना है। तो हमने एट थाउज़ेंड को सिलेक्ट किया है तो, तो चलिए बेस लेकर मल्टीप्लाई करते हैं। Taking C's capital as a base, तो सी का कैपिटल हमने एज अ बेस लिया, अब मल्टीप्लाई करते हैं। तो eight thousand into two sixteen thousand, eight thousand into two sixteen thousand and eight thousand into one eight thousand. तो अब यहाँ पर हमारा बेस आ गया। अब देखते हैं स्टेप फोर। तो स्टेप फोर में हमें क्या होता है कि सरप्लस कैपिटल यानी सरप्लस कैलकुलेट करना होता है। तो देयरफॉर सरप्लस कैपिटल, तो हमारा सरप्लस कैसे आता है, जब हम एक्चुअल कैपिटल को माइनस बेस करते हैं तो हमारा सरप्लस आ जाता है। तो आप यहाँ पर ए का एक्चुअल कैपिटल है थर्टी थाउजेंड माइनस बेस यानी सिक्सटीन थाउजेंड, तो हमारा सरप्लस आया फोर्टीन थाउजेंड। बी का twenty four thousand minus sixteen thousand, तो हमारा सरप्लस आया एट थाउजेंड और सी का eight thousand minus eight thousand यानी सरप्लस यहाँ पर कुछ नहीं आया। तो यहाँ पर दो पार्टनर का सरप्लस आया, एक आया फोर्टीन थाउजेंड और बी का आया एट थाउजेंड। तो यहाँ पर क्या हुआ कि दो पार्टनर का सरप्लस आया, इसलिए हम क्या करेंगे, फिर से स्टेप टू पर जाएंगे और स्टेप टू से कंटिन्यू करेंगे। तो स्टेप टू क्या है कि हमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से डिवाइड करना है। तो चलिए ए को डिवाइड करेंगे हम टू से और बी को डिवाइड करेंगे हम टू से और डिवाइड करते चलो, और उसकी जो आंसर आता है उसे हम कहते हैं यूनिट वैल्यू। तो ए की यूनिट वैल्यू आती है फोर्टीन थाउजेंड को हम टू से डिवाइड करने के बाद यूनिट वैल्यू आती है सेवन थाउजेंड और एट थाउजेंड को टू से डिवाइड करने के बाद यूनिट वैल्यू आती है फोर थाउजेंड। और इसमें से हमें क्या करना होता है कि स्मॉलेस्ट यूनिट वैल्यूज को सिलेक्ट करना होता है, तो हम फोर थाउजेंड को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो स्टेप थर्ड, तो स्टेप थर्ड में हमें क्या करना है कि जो हमने स्मॉलेस्ट यूनिट वैल्यू सिलेक्ट की थी उसको एज अ बेस लेकर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से मल्टीप्लाई करना है। तो taking B's capital as a base, तो हमने फोर थाउजेंड को बेस लिया और फोर थाउजेंड से हम प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो से मल्टीप्लाई करेंगे। तो four thousand into two eight thousand, four thousand into two eight thousand, तो हमारा बेस आ गया। अब देखेंगे स्टेप फोर। तो स्टेप फोर में हमें अब कैलकुलेट करना है एब्सोल्यूट सरप्लस। तो एब्सोल्यूट सरप्लस यानी सरप्लस ही, तो सरप्लस हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो एक्चुअल कैपिटल से हम बेस को माइनस करते हैं, पर यहाँ पर हम एक्चुअल कैपिटल की जगह जो हमारा दो नंबर पर यानी सरप्लस आया है तो उससे हम बेस माइनस करेंगे। तो सरप्लस माइनस बेस, तो ए का सरप्लस है फोर्टी थाउजेंड, उससे माइनस करेंगे हम एट थाउजेंड, तो हमारा एब्सोल्यूट सरप्लस आता है सिक्स थाउजेंड। और यहाँ पर बी का सरप्लस है एट थाउजेंड, उससे हम बेस माइनस करेंगे एट थाउजेंड, यहाँ पर उसका सरप्लस है जीरो। तो यहाँ पर हमें सरप्लस मिल गया है कि एक सरप्लस हमें मिल गया है जो है ए का, सबसे ज़्यादा सरप्लस ए का है, वो है सिक्स थाउजेंड। तो हमने सबसे पहले यहाँ पर हमें पता चल गया है कि हमें सबसे पहले किसको पेड करना है, तो हमें सबसे पहले ए को पेड करना है, वो पेड करना है सिक्स थाउजेंड। उसके बाद हमें ए और बी को दोनों को एक साथ पेड करना है, यानी प्रो राटा बेसिस पर हमें पेड करना है। तो ए को पेड करना है एट थाउजेंड और बी को पेड करना है एट थाउजेंड, और उसके बाद यानी हमारा सरप्लस यहाँ पर हमने इतने पेमेंट करने के बाद हमारा सरप्लस क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद हमें पार्टनर्स के बीच प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में यानी two S two S one के रेशो में ही कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो चलिए अब कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो statement showing distribution of cash as per proportionate capital method. तो कॉलम देख लेते हैं कौन से कौन से आने वाला है। डेट 2013, पर्टिकुलर्स का कॉलम, उसके बाद कैश का कॉलम, उसके बाद हमें लिखनी होती है एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़, उसके बाद इंटरनल लाइबिलिटीज़ और लास्ट में कैपिटल अकाउंट्स। तो यहाँ पर हमारे पास एक्सटर्नल एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ है, यानी थर्ड पार्टी लाइबिलिटीज़ है हमारे पास, बिल्स पेबल, तो उसे हम लिखेंगे बिल्स पेबल। उसके बाद इंटरनल लाइबिलिटीज़ में यानी लोन हमारे पास कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम कुछ नहीं लिखेंगे। उसके बाद हमें हमारे हमें कैपिटल कैपिटल्स लिखना होता है, तो चलिए लिखते हैं capitals A two B two C one. तो ए बी सी पार्टनर्स के नेम और उनके ratio two S two S one. तो सबसे पहले हमें स्टेप में क्या करना है कि ओपनिंग बैलेंस हमें लिखना होता है और उसको हम डेट देंगे फर्स्ट जनवरी। पर्टिकुलर्स में लिखेंगे हम ओपनिंग बैलेंस। तो कैश में हमें बैलेंस शीट में दिए गए हैं फोर थाउजेंड, तो उसे हम लिखेंगे फोर थाउजेंड। बिल्स पेबल है थर्टी थाउजेंड, यानी थर्टी थाउजेंड हमें पेड करने हैं। कैपिटल्स को ए को पेड करने हैं थर्टी थाउजेंड, बी को पेड करने हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड और सी को पेड करने हैं एट थाउजेंड। तो यहाँ पर हमारे पास कैश है और हमें सबसे पहले बिल्स पेबल को पेड करना है, जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा है क्लासिफिकेशन ऑफ लाइबिलिटीज़ और ऑर्डर ऑफ पेमेंट में कि हमें लाइबिलिटीज़ को कैसे पेड करना है। तो उसी के हिसाब से हम इस लाइबिलिटीज़ को पेड करेंगे, यानी बिल्स पेबल को सबसे पहले पेड करेंगे पार्टनर्स के सबसे पहले, तो पार्टनर से पहले बिल्स पेबल को पेड करना है। तो चलिए अब कर दे। तो less paid to B's, sorry less paid to bills payable, तो बिल्स पेबल को हम पेड करेंगे। तो हमें थर्टी थाउजेंड बिल्स पेबल पर बिल्स पेबल को पेड करने पर हमारे पास है फोर थाउजेंड, तो हम फोर थाउजेंड को ही पेड करेंगे। तो फोर थाउजेंड हम कैश से माइनस करेंगे और बिल्स पेबल को दे देंगे। तो इसके बाद आता है बैलेंसेस ड्यू, तो कैश हमारे पास कुछ नहीं है। बिल्स पेबल का ड्यू आता है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ए का आता है थर्टी थाउजेंड, बी का आता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड और सी का आता है एट थाउजेंड। तो अब हमारे पास कैश कुछ नहीं, इसलिए हम करेंगे फर्स्ट रियलाइजेशन और डेट देंगे उसको फिफ्टीन जनवरी, यानी फिफ्टीन जनवरी को हमारी फर्स्ट रियलाइजेशन आने वाली है, जो कि है ट्वेंटी थाउजेंड। तो कैश में ट्वेंटी थाउजेंड ऐड हो जाएंगे। तब हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड है, बिल्स पेबल का हमें ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और पेड करना है। तो चलिए अब उसको पेड करते हैं। तो less paid to bills payable, तो ट्वेंटी थाउजेंड माइनस करेंगे कैश से और बिल्स पेबल को दे देंगे। तो इसके बाद ड्यू आता है, बैलेंसेस ड्यू आता है बिल्स पेबल का सिक्स थाउजेंड, ए का थर्टी थाउजेंड, बी का ट्वेंटी फोर थाउजेंड और सी का एट थाउजेंड। अब हमारे पास कैश कुछ नहीं, हम फिर से करेंगे सेकंड रियलाइजेशन। डेट है उसकी ट्वेंटी फोर फेब्रुआरी और पर्टिकुलर्स में लिखेंगे हम सेकंड रियलाइजेशन जो कि है थर्टी थाउजेंड की। अब हमारे पास कैश आ गया है, हमें क्या करना है कि बिल्स पेबल को पेड करना है। बिल्स पेबल को हमें सिक्स थाउजेंड पेड करने हैं, तो चलिए तो उसे पेड करते हैं। तो less paid to bills payable, तो बिल्स पेबल को हमें सिक्स थाउजेंड पेड करना है, इसलिए हम कैश से माइनस करेंगे सिक्स थाउजेंड और बिल्स पेबल को सिक्स थाउजेंड दे देंगे। इसके बाद ड्यू हमारा आता है तो कैश में हमारे पास है ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड का कैश, बिल्स पेबल में ये नील हो गया है, यानी हमारे इसको थर्टी थाउज़ेंड हमें हमने पेड कर दिए तो ये नील हो गया है। इसके बाद ए का ड्यू आता है थर्टी थाउज़ेंड, बी का ड्यू आता है ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड और सी का ड्यू आता है एट थाउज़ेंड। तो अब हमारे पास है कैश ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड और हमें पार्टनर्स के बीच कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले सरप्लस क्लियर करते हैं और उसके बाद उनके कैपिटल को पेड करते हैं। तो हमें पता है कि हमें किसको पेड करना है, तो हमें ए को पेड करना है और हमें ए को सबसे पहले सिक्स थाउजेंड पेड करना है। तो चलिए अब ए को पेड करते हैं। तो less paid to A six thousand हम कैश से माइनस करेंगे और ए के ए के अकाउंट में यानी ए को हमने ए को हम सिक्स थाउजेंड दे देंगे। तो उसके बाद बैलेंसेस ड्यू आता है। कैश में हमारे पास है एटीन थाउजेंड और ए का कैपिटल होता है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, बी का कैपिटल ट्वेंटी फोर थाउजेंड और सी का कैपिटल एट थाउजेंड। उसके बाद हमारे पास अभी कैश है एटीन थाउजेंड और हमें सेकंड नंबर पर किसको पेड करने, ए और बी को पेड करने, ए को पेड करने एट थाउजेंड और बी को पेड करने एट थाउजेंड। तो चलिए अब ए और बी को पेड करते हैं। तो less paid to A and B, तो दोनों को मिलाकर हमें सिक्सटीन थाउजेंड पेड करने, तो सिक्सटीन थाउजेंड हम कैश से माइनस करेंगे और ए को पेड करेंगे एट थाउजेंड और बी को पेड करेंगे एट थाउजेंड और उससे हमारा बैलेंसेस ड्यू आता है। कैश में हमारे पास है टू थाउजेंड, ए को हमने एट थाउजेंड पेड किया इसलिए उसका ड्यू हो गया सिक्सटीन थाउजेंड और बी का हो गया सिक्सटीन थाउजेंड और ए का हो गया एट थाउजेंड, सॉरी सी का हो गया एट थाउजेंड। तो अब हमारे पास कैश है टू थाउजेंड और इनको अब अभी सरप्लस क्लियर हो गया है, तो हम इनको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में यानी two S two S one के रेशियो में कैश का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो चलिए अब दो हज़ार को हम two S two S one के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो less paid to A B and C in two S two S one, तो दो हज़ार को हम two S two S one के रेशियो में बांटते ही तो ए को जाते हैं आठ सौ रुपये, बी को जाते हैं आठ सौ रुपये और सी को जाते हैं चार सौ रुपये। तो बैलेंसेस ड्यू कैश में हमारे पास कुछ नहीं और ए का बैलेंस होता है fifteen thousand two hundred, C B का बैलेंस होता है फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड और सी का बैलेंस होता है सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो अब हमारे पास कैश कुछ नहीं, इसलिए हम करेंगे थर्ड यानी फाइनल रियलाइजेशन जो कि है थर्टी फर्स्ट मार्च को। पर्टिकुलर्स में लिखेंगे हम फाइनल रियलाइजेशन जो कि है एटीन थाउजेंड की। अब हमारे पास एटीन थाउजेंड है और हमें प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में ही इसका डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो less paid to A B and C in two S two S one, तो टू एस टू एस वन के रेशो में अगर हम एटीन थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो एक हो जाते हैं सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, बी को जाते हैं सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड और सी को जाते हैं थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब देखते हैं बैलेंसेस ड्यू। तो यहाँ पर बैलेंसेस ड्यू नहीं आता, रियलाइजेशन लॉस आता है, क्योंकि इसके बाद हमारे पास कोई रियलाइजेशन नहीं है तो इसलिए आएगा रियलाइजेशन लॉस। तो ए को लॉस हुआ एट थाउजेंड का, बी को लॉस हुआ एट थाउजेंड का और सी को लॉस हुआ फोर थाउजेंड का। तो अगर हम इनका रेशो निकाल लेते हैं वो आता है प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में, यानी हमारा प्रॉब्लम करेक्ट है।
अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर सजेशन हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताओ, आपकी कमेंट का रिप्लाई हम ज़रूर करेंगे। और इस वीडियो को, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, लाइक करें। ऐसी वीडियो बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है, बहुत मेहनत लगती है, तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको अकाउंट से रिलेटेड वीडियो जल्दी से जल्दी मिल सके। Thank you.